इस प्राव्ड को सॉल करते है, question कहता है, the least number which when divided by 16, 18, 20 and 25 leaves 4 as the remainder in each case, but when divided by 7 leaves no remainder is. question क्या कह रहा है, वो smallest value, least value, जब उसको हम divide करते है 16, 18, 20 and 25 से, तो जो remainder बचता है, वो क्या बचता है, 4 बचता है, बट अगर उसी value को, उसी least number को अगर 7 से divide किया जाए, तो कोई भी remainder नहीं बचता है, it means 7 से वो completely divide हो जाता है, तो इस तरीके के question में हम कैसे proceed करेंगे, सबसे पहले हम LCM निकाल लेंगे, जो divisor हमें दीव हैं उसके, जिससे 16, 18, 20 और 25 को हम LCM निकालेंगे, LCM क्यों निकाल रहे हैं, हमें वो value चाहिए, जो 4 remainder देती है, अगर उसे हम 16, 18, 20 और 25 से divide करते हैं, इसलिए हम LCM निकाल रहे हैं, तो LCM क्या आने वाला है, 16, 18, 20 और 25 का, वो आ जाएगा, 3600, कितना, 3600, अब 3600 वो value है, जिसको अगर हम 4 से divide क 16 से divide करें, 18 से divide करें, 20 से divide करें, 25 से divide करें, तो completely divide हुजागे, इस question में क्या कहता है, कि हमें 4 remainder बचता है, it means, अगर हम इस value को इस form में लिख लें, 3600 cave प्लस 4, तो अब ये value 16 से divide होगी, तो 4 remainder देगी, 18 से divide होगी, तो भी 4 remainder देगी, 20 और 25 से भी दिवाइद होगी, तो भी 4 remainder करते हैं लेकिन question में further क्या कहता है कि अब इस value को जब अगर 7 से divide करते हैं तो कोई remainder नहीं देता है ठीक है तो हम क्या करेंगे इस 3600 k plus 4 को 4 में k की value इस तरीके से put करेंगे कि ये पूरा जो expression होगा वो 7 से divide होगा it means अगर k की value हम 5 put करते हैं ये के value कितनी put करते हैं 5 put करते हैं तो ये जो पूरा expression है means 3600 into 5 plus 4 तो अगर 7 से अब divide करें तो ये completely divide होगा और जो value आएगी वो क्या आएगी 1800 1800 plus 4 it means 18,000 और जो है वो value है option 4 वो value है जो 16, 18, 20, 24 से divide होने पर 4 remainder देती है और 7 से divide होने पर कोई remainder नहीं देती है